कि मॉर्निंग स्ट्रेट्स इसलिए जो ग्लास थे उसमें अपनों ने तीन तक स्वाज देली थे इसके बारों भी वैसे चल्सा कर ली थी लेकिन थोड़ा सा दुबार देख लेते हैं ठीक है यह कि तालिगा की जांच कीजिए परतेगा करती में त्रपुजों को बाटने पर त्रपुजों को माढ़ में पर और कोनों की योगफल रूस तो निकालने का उससे ककी आण़ूझों ंब यहां क्या है त्रपुज पितने में रहें दो एक इंते है तीन्त is कितनी होगी ? 350 ठीक है ? तो योग फिलगसृतर क्या होता है ? योग फिलगसृतर होता है n-2 x-c महाँ रखते हैं n की जगे ? 2 sorry n की जगे देखो n क्या होती है ? n होती है बुजा ओंकी संग और बुजा कितनी है ? 4 4-2 x-c 4 में से 2 x-c से multiply करें इंगा ? 300 तो आप चाहिए इस फॉम्ले से निकालो जाए दो एक्सवर्शी के लो तो यहां चरके आरे दूनों का एक जिसार है ऐसे यहां टीन को एक्सवर्शी से खुड़ा करते कितना आएगा कि अधार चोपन एक जीरों पांसुचालिस आएगा अब यहांदे को तरुबूर कितने बढ़ रहे हैं जो तीन इंटू एक्सवर्शी कितना आगया पांसुचालिस ऐसे अगर एंटीस फॉम्ले मार रखेंगे तो एंटीस एक्सवर्शी में से पांच पांच माइनस दो अधिया आगया दो और हम पांच मांच मार इसा प्रोच आपकर आपके हम नींचे दे रहेते हैं हैं कि आपको भूबूज के निचा निचाना है जिसके बुझाएंcidos की सुखेतों संक्तायस पूलब यूजेंस.%, çal रूज-धे हम दिशुत कि निचाना है और फो思ब हो क्राफश में अरुनर याम पाल शचाना हैужता यूапई एक सो अशी एक सो एक सो करेंगे इसको अब इसको हल लेना ऐसे ही आगे एंस इतना देर के अब ब्राबर देखी अब को अब तरबाबर फ। तषिकाई मोरा को हुआ है सम वोबूज करते हैं कि है सम वोबूज क्या है सम उबडा निल्शान और सम्वोबूज क्या है । derived ऍर इ deeplyंयों में हैं जिसले करने निल्शान डिफि न्लएता है कि सम यां संतर सम बात अन्हें जिसकी बना उर्छीन क्या हो समान. हो जिसकी बुझाए और राएं कोणों के माप क्या हो समन हो वह भुझाक लाता है हुप है बुजाञ़बुज़ क्या रहता है? तो जिसका बुजा क्या हो? बुजा उसकी जिसकी जिसकी प् determasными हो US ब contest भुज बाता है, यूज अपने हैं क्या हो और बुजाहूं का मार के हो बराबर हो सिसके घृतीनों का चल्च होता है शाnumber अत्र मेर्साह इंद कि कहां होती है लग Character होता है साजी, तर विभाण की ना होता है तो सब्सक्राइण, साजनी साज नीवसस्क्राइण सामान है, और सात्र एक होती क्या है 60 Bro सबाद कि एक संबाओ बुच का समभबुच का नेक्ट प्यों पर मोल रहा है जिसकी मुझाई सुभग क्या हो 4 हो क्या हो बुचा मुझाई हो 4 जो बुचाई चान जो इसे आकिर्टिक आपको बताना हो क्या हो संबुच का उदारण तो वह है वरग क्या होएगा वरग होएगा क्योंकि वरग की परतेग बुजा क्या होती है समान होती है और यहाँ परतेग पर क्या होता है 1990 डिगरी के कौन होते है ठीक है तो यह आपका उसनускे परतेगे वरग क्या है कि वरग वरग मतलब जिसकी चार ओंपुजई क्या है यह थे रागे समान है और कौन होती है समान है तो सम्वोगुच का वह example है जिसकी चार गुजाय क्या हो? समान और कौन भी क्या है? समान ठीक है? next कог गोल रहा है कि ऐसे बता हूँ जिसका छे गुझाए हो छे गुझाए हैं गुझा क्या क़िछा क्या हो? बुजा जिसमें चैह हो वो आपका गहलाएगा सम सर्बुज ठीक है सम सर्बुज सम सर्बुज वनेगा ऐसे एक, दो, ती, चार, पार, छे ठीक है ये शहे भुजाएं ऐसे बनेगी और जिसके कोज़ भी क्या गएंगे बराबर मां क्योंगे वो क्या कर लाएगा सम सर्बुज ठीक है बुजा Cynthiaus हाओन का लंपाई भी क्या हो needed समान हो juga और पकिरम का भबान समान होनेगे टीक है निपली के दाकतियों में x के value भी काल ली है, आपको बूछ आकतियां दे रखिए, उनाकतियों को, देखके आपको बताना है कि इसमें तो x माना हुआ है, उसकी जिदर क्या आएगा, जिसे पहली आकतियां करती है, पहले आकतिया है, जिसमें यहां कॉन का मान दे रखा है, 130, और यहां पे दिख्या दे रखा है, यहां पर दे रखा है 120 और यहां दे रखा है X और यहां दे रखा है 50 खी तो आपको बता है कितनी बुज़ाएं इसमें एक डो तीन चार चार बुज़ाएं तो चार बुज़ाएंशेवर क्या होता है तो हम जानते हैं कि चत्रपुच के चत्रपुच के अंतर कॉनों का योगफल क्या होता है जीके चत्रपुच के अंतर कॉनों का योगफल का थिम साट लिए बराबन 300 प्लस को दो जाएगा माइनिस का X बढ़ाबर 360 माइनिस 300 X बढ़ाबर कितना आ गया 60 ऐसे ही Next अगला जो डाइगराम दे रखा है वो देखो यह दे रखा है यह दे रखा है 90 यहाँ X यहाँ 70 यहाँ 60 यहाँ यहाँ B नमबर यह नमबर यहाँ यहाँ 90 है तो इधर भी क्या रखाएगा 90 यह कहलाता है रिखे उगम नियम अना एक सडल रेखा के उपर एक सडल रेखा के उपर यहाँ अगर पूँछे तो आप 180 होता है तो अगर इधर यह 90 यह निसान ना संकौन का निसान है तो इसका मतलब है कि वो क्या है 90 यहाँ 90 है तो इधर 90 है रिखे रेखा 90 क्योंडूल क्यों रोगए तो इथर यहाँ रेग्या 90 इसमें भी कितनी कुचाए है और आगे हैं चार फुझाओं का योगफिल क्या होता है तिन तो साथ दिनों का दो ब्राबर क्या रखना है वैस्ट सेम तो सवाल है 305 ब्राबर रखना है हल करोगी एक्स की वेल्यू आठेगे तिक के या पर लेना अपने आप ऐसी नेक्स्ट नेक्स्ट भी आपको खुद करना है वैसे मैं समझा देता हूं आपको प्रड़ा सब्सक्राइब मैंक्ष में क्या करना है यह एक डायग्राम दे रखाए देखो यहां किकने कुण दे रखाए 70 और यहां 60 और यह भी एक्स है और इसकी वैल्यू भी दिया है एक्स है और यह दिर रखाए 30 ठीक है देखो कि यह 70 है मैंने आपको गुला टॉपल कितना होता है 180 तो यह 70 तो यह कितना रहा गया 110 यह 70 तो यह दिर कितना रहा गया 120 अब देखो कितने मिन रहा है देखो गुजाए कितनी है एक दो ती चार और पांच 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 पुजाएं आपको इन पता है पांच बुजाएं कितनी है बुजाएं है 5 तो कोणों का योगफल निकालने का फूमला निकालने का फूमला होता है अब आपको क्या करना है 540 आपको पता है इसम का योग है आपको क्या करना है सम का योग करके 540 के बराबर रखना है मटलब ऐसे 30 प्लेस एक्स प्लेस एक्स प्लेस एक्स एक्स उदस एक्स विनावर क्या गया 540 अब इसुका हल कर लें है खल करोगे एक्स होर एक्स कितना हो से 파ेंगे 2X परके जोड़ने हैं 30 और 110 हों के 140 140 और 20 130, 160, 260, 200, 260, 260, 250, 240, 200 बट जाएगा मानिस का, तो 2X बड़ाबर 540 मानिस 206, अब इसमें से घटाके, वो दो यान गोहना बहुत जाएगा, बटे में था इसकी बहुत जोएगा, यह आपको ऐसे करना है, ऐसे ही अगला स्वाल है, इसमें आपको बुझाए इतने दे रिखिये, बुझाए आपको जिर रिखिये, दो, तो चार वैले 5, चीचे बहुत एक्जोट के 545 का क्या देना है बाद X की वाज़ी वाज़े हैं अब यह प्रेटे हैं नेक्स नमबर स्वालना का साथ पर एक्स प्लेस वाज़े प्लेस जैट की क्या निकालनी है वेल्यू निकालनी है आपको तिनों का योग कर्की बताना है कि X प्लेस Y प्लेस Z कमान क्या है देखो सिंपल सा स्वाल है या तो आप सिधा ही बोल सकते हो कि इस कमान क्या आएगा 360 आएगा क्यों क्यों अपनों ने परसों पिछली जो क्लास में किया था जो भी आपको मिला है उसमें मैंने आपको बताया था कि 22 कोणों का योग फ्लिका होता है वह मुझ के 360 तो x plus z y plus z का मान क्या होएगा 360 होएगा ठीक है या फिल हल करके बता सकते हो दोनों करिके अपने मैं आपको एक स्वाल करवा जाता हम एक आप अपने आपको आपको बोल सकते हो इसका मान क्या होएगा 300 साथ या फिल हल कर सकते हो कि यह दे रहता है 30 कि यह दे रहता है नपी इसका मान एक्स इसका वाई और इसका जैक है तो एक तरीका आप जानता है कि तिर्पूज के तीनों का योगफिल हो गया 180 तिर्पूज के तीनों का योगफिल हो गया 180 तिर्पूज के अंता है कोनों का योगफिल हो गया 180 तो नपे प्लस थीस प्लस पी बराबर एक सो असी नपे और जीस होगे 120 तो एक सो बीस प्लस पी बराबर एक सो एक सो बीस उदर जाएगा कि एक सरार रेखा की उपड़ कोहन होता हो इतनीक होता है 180 तो देखो यह 30 है तो यह कितना आ गया एक सो असी में सीख़ा दो 150 यह 90 है तो यह कितना आ गया 90 यह साथ है तो यह कितना आ गया 120 सबको जोड़ गो एक स्लेस प्लस बाई प्लस जैट बराबर एक सिवाइव इतनी एक सो बीस प्लस जैट की कितनी 150 जोड़ो देखो नबबे हमने 120 हो गए आपके 210, 210 हो जाएंगे आपके 307, ठीक है, ऐसे जातो, फिस्ट नमबर जो इसका सेकेंड पार्ट है, वो अपने आपका हो गए, चार गुजाएं जे रखें तो चत्रबूच बन रहा है, चत्रबूच के एक सेह सवाल है, चत्रबूच के चारों बड़ देखो डाइगर आप बनागे में तोड़ सम्धा जता हूँ, यह ससा डाइगराम राइसका, चिलिए, यहाँ दे रखें है, डबलू, यहाँ एक्सों बीस, यहाँ एक्स, यहाँ असी, यहाँ वाई, यहाँ शाड़, यहाँ जटबूच के आपको क्या करना है, पहले इसका फल्सी फोट भाल दी है, यहां बनाले थेएं पयश्त प्लस एक्सका Chap단, चारों को जोड़ जोड़के तीन 108, 108, 120, इस चाहिए, एक्स क्या जी, एक्स क्या जी, एक्स क्या जी, एक्स क्या जी आगी 7, 80, डी जी आगी, 100, 60, डी जी आगी, 120, ठीक है, अब सबको जोड़ाँ, और इसका भी मान 307 लिए आई जाए, 22 कौण का योगफल हमेशा क्या होता है 3070 होता है तिके बहुपुच के 22 कौण का योगफल क्यों होता है 3070 तो यह तीन पूर्ट एक यहाँ अग्ली पुर्चन में आगे तो करेंगे हमेश्टो को लक्स